So hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। सो, हम लोग इस सेशन के अंदर <clears throat> अपने current affairs को कवर अप कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, current affair हमने 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के current affairs को कवर अप करना है। <clears throat> और इन्हीं सेशंस के अंदर अभी तक हमने मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई को बहुत ही बढ़िया ढंग से एक्सप्लेन्ड मैनर से हमने कवर अप किया है। और याद रखें, ये सेशंस आपके फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब पे अवेलेबल है यहाँ पे। और इन सब सेशंस के आपको PDF की अगर बात की जाए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड है, जहां पे आपको इसका PDF भी मिल जाएगा। सो, हम लोग Target IAS 2021 में more than <clears throat> more than one year से भी ज़्यादा के current affairs को कवर अप कर रहे हैं इन 70 Days. अगर बात की जाए 70 Days यानी कि बिफोर द Prelims 2021 हम लोग ये वाला session with well explained each and every current affair को कवर अप कर लेंगे। क्लियर? अगर फिर भी कोई भी स्टूडेंट को, Aspirant को कोई डाउट रहता है तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। क्लियर है? और अगर बात करें अगस्त की <clears throat> तो आज का हमारा लेक्चर नंबर 28 अगस्त 2020 current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। अभी तक का हमने अगस्त के ऊपर सिर्फ एक लेक्चर लगाया है, लेक्चर नंबर 27, और आज लेक्चर नंबर 28 यानी कि सेकंड लेक्चर भी आपका अगस्त 2020 current affairs के बेसिस पे ही रहेगा। क्लियर है? तो सेशन शुरू करते हैं। और अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूं तो students, myself Kanam Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS. Okay, तो शुरू करते हैं हम लोग। अगर बात करें आज की सबसे पहली न्यूज की तो है UK to issue coin in the honour of the Mahatma Gandhi. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जीएस पेपर 2 के लिए <clears throat> कि यूनाइटेड किंगडम ने महात्मा गांधी जी के ऑनर में कॉइन्स को इशू किया है। तो शुरू करते हैं यहां से। ये लिखा कि the consideration is seen as a part of efforts to celebrate the achievement. अब कंसेप्ट है सेलिब्रेट करना है अचीवमेंट्स को, कौन से पीपल्स की, achievement of the people from the black, Asian and other minority ethnic communities. ये याद रखिएगा आप लोग, पहला ही यहाँ पे वर्ड इंपॉर्टेंट रहता है, what do you mean by BAME, B A M E. तो बेम आपका रिप्रेजेंट कर रहा है black, Asian and other minority ethnic communities को। क्लियर?
तो ये वाला पॉइंट क्लियर होता है। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखा है यहाँ पे कि the British finance minister has written a letter to the Royal Minority Advisers Committee को, सॉरी मिनिस्ट्री एडवाइजरी कमेटी को, जिसको बोला गया RMAC, to consider the recognising the contribution of BAME community on the Britain coinage, coinage. Clear है? नेक्स्ट यहां पे लिखा कि जो आपका रॉयल मिनिस्ट्री एडवाइजरी कमेटी है इज अ इंडिपेंडेंट कमेटी, ये इंडिपेंडेंट कमेटी रहती है आपकी और मेड अप ऑफ एक्सपर्ट्स। जो आपकी आरएमएसी कमेटी है ना, वो किस चीज़ की बनी हुई है, उसमें कौन-कौन से मेंबर्स हैं, यहाँ पे लिखा कि वो एक्सपर्ट्स की है जो रिकमेंड करेंगे थीम्स को and other designs for the coins को। ये इंपॉर्टेंट है। ये वाली कमेटी इंडिया के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? यूपीएससी पर्सपेक्टिव से अगर मैं डायरेक्टली बोल दूं तो आरएमएसी कमेटी जो रिकमेंड करेगी, जो बता रही है कि कॉइन्स की थीम क्या रहेगी और कॉइन का थीम क्या रहेगा, वो डिसाइड कौन कर रहा है? आरएमएसी कमेटी, एक इंडिपेंडेंट कमेटी है। नेक्स्ट बोला गया कि recently the murder of black man George Floyd in the United States due to the police brutality has lead to the Black Lives Matter protest against racism, colonialism and police brutality across the globe. तो ये कंसेप्ट है जो रिसेंटली इंसिडेंट हुआ है कि ब्लैक मैन का मर्डर हो गया था कहां पे? यूएसए में। नेक्स्ट आया, triggered by the death of the George Floyd, some British institutions began re-examining their past, which includes their history, colonialism and racism. Clear है? यहां पे लिखा महात्मा गांधी जी के बारे में, तो देखें यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है कि मोहनदास करमचंद गांधी जी जो सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1869 में जिनका बर्थ हुआ था पोरबंदर में, याद रखें ये पोरबंदर आपको गुजरात के अंदर मिल जाएगा, and died on the thirtieth of January 1948 in the New Delhi. ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। कहते he was a lawyer, politician, social activist, writer and became the leader of the nationalist movement against the British rule of India. हालांकि ये हम सभी को पता है, बट फिर भी एक रिकॉल होना चाहिए, एक बेसिक है ये चीजें, बट फिर भी नॉलेज पर्सपेक्टिव से हर एक चीज को हम लोग स्किप नहीं कर पाएंगे। क्लियर है? नेक्स्ट लिखा गया यहाँ पे कि महात्मा गांधी जी लीडर थे नेशनलिस्ट मूवमेंट जो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट चलाया गया था भारत के अंदर। He advocated for non violence throughout his life, तो वो नॉन वायलेंस के बिल्कुल अगेंस्ट थे।
सॉरी वायलेंस के बिल्कुल अगेंस्ट थे, तो इसलिए तो उन्होंने पॉलिसी अडॉप्ट कर रखी थी नॉन वायलेंस पूरे जिंदगी में, थ्रू आउट हिज लाइफ, और उसको एडवोकेट करते थे कि इसको नॉन वायलेंस को, और वायलेंस के वो हमेशा अगेंस्ट रहे हैं, and played a key role in the India struggle for the independence. बिल्कुल ठीक है। कहते his birth October 2 is observed as the International Day of Non-Violence by the United States. Again important. Clear? He is considered as the India's father of the nation. तो क्लियर है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा ब्लैक लाइव्स मैटर प्रोटेस्ट। अब क्या है, क्या प्रोटेस्ट हुआ, तो लिखा यहाँ पे कहते it is a global movement, जो पूरे विश्व में अब ये मूवमेंट शुरू हुई थी, एडवोकेटिंग, जो एडवोकेट किया गया मतलब क्या है कि उनकी ये लगा लो कि, अ, एक वर्ड रहता है कि उनकी तरफदारी की जाती है for non violent civil disobedience in the protest against incidents of the police brutality and all racially motivated violence against African American people. ये चीज आपको समझ में आई यहाँ पे। तो कहते हैं its mission is to eradicate white supremacy and build local power. अब कंसेप्ट क्या है कि इसका एम क्या था, इसका मुद्दा क्या था कि जो व्हाइट लोग हैं, जो गोरे लोग हैं, उनकी जो सुप्रीमेसी रहती है, एंड बिल्ड लोकल पावर, ताकि इक्वलिटी आ जाए हर जगह पे, to intervene in the violence inflicted on the black communities by the states and the vigilantes. Clear? Next आया, कहते the movement was founded in 2013 in the response to the actual of Trayvon Martin's African American murder in the United States of America. ये इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ इंपॉर्टेंट इसलिए बोला गया कि जो हमने पढ़ा है ना कि ब्लैक लिव्स मैटर प्रोटेस्ट है वो 2013 में शुरू किया गया था, इसके ऊपर मैं जोर दे रहा हूं। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि ब्लैक लिव्स मैटर प्रोटेस्ट जो शुरू किया गया, ग्लोबली शुरू किया गया था, वो उसका मेन एम क्या था। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? हम लोग आगे बढ़ें। ओके, तो आ, यहां पे आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है कि habeas corpus cases in the Jammu and Kashmir. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है for the GS paper 2। Clear? <clears throat> तो शुरू करते हैं। यहाँ पे, यहां पे लिखा सबसे पहला ही पॉइंट है कि after the abrogation of the special status. अब कंसेप्ट क्या है, abrogation of the special status. अब ये एब्रोगेशन ऑफ स्पेशल स्टेटस क्या चीज है, मैं ये आपको पहरा पढ़ाने के बाद उसके ऊपर डाटा एड ऑन कर देंगे हम अभी के अभी। कहते कि जब ये एक स्पेशल स्टेटस जो जम्मू एंड कश्मीर का उसको हटाया गया था under the article three seventy, sorry, 370 of the Indian constitution, of erstwhile state of Jammu and Kashmir, जो अगस्त में हटाया गया 2019 में कि Jammu and Kashmir high court was confronted with a unprecedented number of habeas corpus petitions. वो कितनी पड़ी थी habeas corpus petitions Jammu and Kashmir high court के अंदर? 250 से भी ज्यादा। क्लियर? अब my dear students, what do you mean by abrogation of the special status? आइए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है कि एब्रोगेशन ऑफ स्पेशल स्टेटस। अब आप लोग यहाँ पे कंसेप्ट को फोकस करना, बस आप लोग मेरे साथ बने रहें। तो स्टूडेंट्स एक और रिक्वेस्ट करता हूं, मैं हर सेशन में आपसे बोलता हूं, किसी को कोई डाउट रहता है ना तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, क्योंकि कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो डेली बेसिस पे कॉन्टिन्यूटी पे रखा हुआ है उन लोगों ने कि ये सेशन को बहुत अच्छे तरीके से वॉच कर रहे हैं, और मैं गारंटी देता हूं इस बात की कि ये सेशन आप लोगों के लिए काफी ज्यादा मददगार रहेगा इस साल UPSC 2021 के लिए। क्लियर है? क्योंकि जो Current Affair है ना वो अपने आप में बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। तो यहां पे लिखा है एब्रोगेशन ऑफ स्पेशल स्टेटस के लिए थोड़ा सा डाटा एड ऑन किया जाए तो, तो लिखा ऑन फिफ्थ ऑफ अगस्त, 5 अगस्त 2019 को the president of India, the president of India promulgated, concept पे फोकस करिएगा, प्रोमलगेटेड द कॉन्स्टिट्यूशन। मतलब क्या रहेगा इसका? मतलब क्या है कि एक एप्लीकेशन है टू जम्मू एंड कश्मीर, थोड़ा सा डाटा यहां पे एक्स्ट्रा लिखा जाएगा नॉलेज के लिए, to Jammu and Kashmir order 2019। ये 5 अगस्त 2019 को हुआ था by the honourable president of India, जो बोला गया कि एब्रोगेशन ऑफ स्पेशल स्टेटस। अब है क्या चीज? कहते a separate bill, a separate bill किसके लिए? The Jammu and Kashmir reorganisation bill 2019 was introduced. तो ये इंट्रोड्यूस किया गया था स्टूडेंट्स, याद रखें जो आपका एक सेपरेट बिल है 2019 में ये एक सेपरेट बिल इंट्रोड्यूस किया गया जिसको बोला गया था, जिसके अंदर था कि जो आपका जम्मू और कश्मीर है उसको रीऑर्गेनाइजेशन किया जाएगा और उसको इंट्रोड्यूस किया गया टू बाइफर्केट द स्टेट। अब आपको तो पता ही है, अब एट प्रेजेंट हमारे पास क्या चीज है, दो यूनियन टेरिटरीज हैं इनटू द टू सेपरेट union territories, union territories of Jammu and Kashmir. Clear है? अगर बात करूं, एक है आपकी विद लेजिस्लेचर, क्योंकि हमने ये चीज को तो देखा ही है कि जो आपका जम्मू एंड कश्मीर है यूनियन टेरिटरी एट प्रेजेंट अगर बात की जाए तो वो विद लेजिस्लेचर है, बिल्कुल है। और आपका स्टूडेंट्स दूसरा क्या बना, दूसरी कौन सी यूटी है, एंड लद्दाख, जो बोला गया था विदाउट लेजिस्लेचर। तो यहां पे किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आप सभी ने इस चीज को देख रखा है और मैंने बस उसको एक थ्योरेटिकली उतारा है आप लोगों के लिए। क्लियर है? क्योंकि कुछ स्पेशल नहीं है, बस यहां पे ये चीज किया गया कि 5 अगस्त 2019 को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक प्रोमलगेट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, जो ऑर्डर था 2019 में जारी किया, वो एक स्पेशल बिल था जिसको बोला गया, जिसके अंदर लिखा गया कि जो आपकी जम्मू एंड कश्मीर एक स्टेट है, अब उसको तोड़कर बाइफर्केट करके दो यूनियन टेरिटरीज बना दी जाएं। एक को बोला गया Jammu and Kashmir union territory जिसके अंदर है हमारा लेजिस्लेचर, और एक आपकी यूनियन टेरिटरी बना दी गई लद्दाख जिसके अंदर लेजिस्लेचर नहीं है। क्लियर स्टूडेंट्स यहां तक? चलें आगे, आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे लिखा कि the habeas corpus petition were filed to challenge the detentions। अब कंसेप्ट है जो habeas corpus Jammu and Kashmir high court के अंदर 250 से भी ज्यादा पिटीशंस पड़ी हैं, वो फिल्ड की गई तो चैलेंज किया गया था कि challenge the detentions under the Jammu and Kashmir Public Safety Act, जिसको बोलेगा PSA 1978। अब students what do you mean by Jammu and Kashmir Public Safety Act PSA जो 1978 में आया था, ये स्लाइड के बाद हम लोग उसके ऊपर भी डिस्कस करते हैं। क्लियर? आगे बढ़ता हूं। यहां पे लिखा कि after the abrogation of the special status, अब जब खत्म हो गया था special status Jammu and Kashmir का, कई हजार लोग were detained from across the Kashmir valley under the prevention detention law, sorry preventive detention law. अब my dear students what do you mean by preventive detention law, जिसके तहत कई हजार लोग डिटेन हो गए थे कश्मीर वैली से। कहते of these several hundred were detained under the PSA, वो था आपका Jammu and Kashmir Public Safety Act 1978। तो हम लोग एक बार प्रिवेंशन प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ को देख लेते हैं। यहां पे लिखा कि what do you mean by preventive detention law. अब ध्यान दें आप लोग कि ये क्या चीज है। यहां पे लिखते हैं नंबर वन, कहते हैं अंडर जम्मू एंड कश्मीर। हालांकि अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज रहती है स्टूडेंट्स अंडर द, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर को लेकर इंटरनल प्रॉब्लम्स बहुत रहती है इंडिया के अंदर, जम्मू एंड कश्मीर को लेकर इंटरनेशनल रिलेशंस में भी बहुत बड़े इश्यूज आए हुए हैं कि Jammu and Kashmir public safety act की जो Jammu and Kashmir public safety act है उसके तहत जिसको बोला गया 1978 में a person is taken into custody. क्यों लिया जाएगा? टू प्रिवेंट हिम या फिर her from acting in any manner that is prejudicial to the security of the state. तो ये एक बेसिक डेफिनेशन लिखी जा रही है students under the preventive detention law, under the state और the maintenance of public order, of the public order. और इसका अगर मैं बात करूं, जो ये आपका प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है जिसके अंदर कस्टडी में लिया जा सकता है कोई भी इंसान ताकि वो act in any manner that is prejudicial to security of the state और the maintenance of the public order, तो उसका ड्यूरेशन पीरियड या फिर ऐसा लिख सकते हो कि period of duration my dear students कितना रहेगा हम लोग बात करें तो टू इयर्स का, कि दो साल तक आपका प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ का ड्यूरेशन पीरियड रहता है। तो यहां पे कोई डाउट तो नहीं आपको। तो हमने ये चीज देख लिया कि what do you mean by preventive detention law. Okay, अब हमारा यहाँ पे ये चीज है कि हमने इसको देखना है कि फोकस करना है कि what do you mean by Jammu and Kashmir public safety act, जिसको बोलेगा पीएसए 1978। वो अभी हम लोग इसको भी डिस्कस करते हैं, जस्ट अ सेकेंड बस। यहां पे लिखा the other preventive detention laws under which people were booked are the National Security Act. अब कंसेप्ट है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंतर्गत लोगों को बुक्ड भी किया जा सकता है under the national security act 1980। ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखना। एंड अनलॉफुल एक्टिविटीज जिसको बोला गया एक्ट 1967। तो स्टूडेंट्स ये चीज आप लोगों के लिए पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है आपको? अब हम लोग देखते हैं कि जे एंड के का जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट है वो यहां से शुरू होता है। बस एक दो पॉइंट्स और पढ़ लेते हैं। यहां पे लिखा कि record of cases deal by the high court shows that 61% of the cases under the habeas corpus were dragged on over 3 to 4 hearings, which were later either dismissed or the settled. Concept क्या है कि ये जो इकसठ फीसदी केसेस जो हैबियस कॉर्पस के अंदर आए हाई कोर्ट के अंदर, वो 3 से 4 हियरिंग्स के अंदर खत्म हो चुके, आइदर या तो डिसमिस कर दिए गए या फिर सेटलमेंट हो चुका। ये, ये डाटा आया हमारे पास। यहां पे लिखा however in the 17 cases, ऐसे कुछ जो 17 केस थे, the court quashed the detention orders due to the lack of the procedures followed by the government which invoking the Public Safety Act 1978। अब ये है क्या चीज पीएसए, तो शुरू करते हैं यहां से। याद रखिएगा ये चीजें हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो पढ़ते हैं, सिमिलर है, कहते हैं it is a kind of preventive. अब ये सिमिलर एक काइंड है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ का जो अभी हमने देखा उसी तरीके का है। कहते हैं under which a person is taken into custody to prevent him her from acting in any manner that is prejudicial to the security of the state और मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर। तो इसका बिल्कुल सेम है, तो लिखा ना it is a kind of preventive detention law. तो सेम यहां पे डेफिनेशन लिख दी गई प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ की under the Jammu and Kashmir public safety act, जिसको पीएसए बोला गया 1978। और इसका ड्यूरेशन पीरियड है सेम 2 साल का। इवन यहां लिखा गया कि जो डिटेंशन होते हैं, जो ऑर्डर पास किए गए बाय द डिविजनल कमिश्नर या फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़े हम लोग। ओके, अब यहां पे देखते हैं, कहते हैं the only way administrative preventive detention orders can be challenge. अब यहां पे कौन कौन से तरीके हैं, only way the administrative preventive detention order can be challenge, इसको और चैलेंज कर सकते हैं is through a habeas corpus. Concept है, अगर आपने पीएसए को चैलेंज करना है तो आपको पिटीशन फिल करनी होगी under the habeas corpus petition filled by the relatives of the detained person. बिल्कुल ठीक। यहां लिखा कि जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट हैं have jurisdictions to hear such petitions and pass a final order seeking quashing of the Public Safety Act 1978. However, if the order is quashed, there is no bar on the government passing another detention order under the PSA and detaining the person again. तो फ-, बार से हम वो सेकंड टाइम हम लोग कोई भी पर्सन को डिटेन नहीं कर पाएंगे, मतलब सेकंड जजमेंट में ये बोला गया। कहते there can be no prosecutions और any legal proceedings against the officials who has pass the order. तो जिसने भी ये पीएसए का ऑर्डर पास किया उसके अगेंस्ट कोई भी लीगल प्रोसीडिंग्स हम लोग शुरू नहीं कर सकते। क्लियर? आगे बढ़ते हैं।
हैबियस कॉर्पस है क्या चीज, थोड़ा सा फोकस करिएगा, ये आपको काफी इंपॉर्टेंट रहता है, याद रखें। ये एक जो हम लोग अब करने जा रहे हैं ना, ये एक रहता है बेसिक डेफिनेशन, तो बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, क्लियर। तो है क्या हैबियस कॉर्पस, क्या है? एक लेटिन टर्म है जिसका मतलब क्या है, which means to have the body of, मतलब अंडर दिस कोर्ट इशू। तो हैबियस कॉर्पस के तहत जो भारत के अंदर कोर्ट है, कोई भी कोर्ट लगा लो, हाई कोर्ट लगा लो, वो इशू करती है एक ऑर्डर को एक पर्सन के लिए who has detained another person. Concept है an order to a person who has detained another person to produce the body of the latter before it. कहते the court then examine the cause and the legality of the detention. तो उसके बाद कोर्ट फिर एग्जामिन करता है कि क्या जो एक्यूज्ड पर्सन है वो उसका लीगली डिटेंशन पॉसिबल था भी कि नहीं। लिखा है यहाँ पे कॉज, कारण and the legality of detention. तो यहां पे लिखा कि जो ये रिट डाली जाती है is a bulwark of the individual liberty against arbitrary detention. Concept क्या है? इंडिविजुअल की लिबर्टी के अगेंस्ट जा रहा है ये तो कंसेप्ट लिखा। The writ of habeas corpus can be issued. अब ये जो आपका हैबियस कॉर्पस है वो रिट इशू हो सकती है against both public authorities as well as private individual. आप यहां पे पब्लिक अथॉरिटी के अगेंस्ट भी हैबियस कॉर्पस रिट डाली जा सकती है या फिर प्राइवेट इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी हम लोग हैबियस कॉर्पस को यूज कर सकते हैं। तो ये चीज है, ये है उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस जो रिटर्न है under the habeas corpus. Clear? तो स्टूडेंट्स यहां तक थी हमारी सेकंड न्यूज। तो हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है कि इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जनरल स्टडीज पेपर टू के लिए। शुरू कर सकता हूं क्या मैं इसको? ओके, तो देखें आप लोग यहां पे लिखा है कि कंसेप्ट पे थोड़ा सा फोकस करना कि वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क इलेक्ट्रॉनिक, ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, ये हमें काफी ज्यादा बेनिफिशियल भी मिल रहा है ड्यूरिंग द कोविड नाइनटीन आउटब्रेक, याद रखें इस चीज को। तो मैं शुरू करूं, यहां पे लिखा कि जो इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क है जिसको ई-विन बोलते हैं, याद रखें। अब मैं पूरे न्यूज में ना ई-विन बोलूंगा, मतलब इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क। इसको यूज किया गया भारत के राज्य सरकारों के द्वारा और यूनियन टेरिटरीज के द्वारा, यूटी गवर्नमेंट्स इन इंडिया। क्यों? To monitor the supply chain of the Covid response material. Concept बहुत इंपॉर्टेंट है Prelims पर्सपेक्टिव से, याद रखें। हमने पहले ही कई बार आपसे डिस्कस किया है कि भारत सरकार कोई भी स्कीम लॉन्च करती है तो दो मेन पिलर्स रहते हैं स्टूडेंट्स, एक तो उसको मॉनिटर करना कि क्या वो स्कीम किस तरीके से चल रही है, याद रखें, और एक होता है मैनेज करना। तो मैनेजमेंट तो फिर से हो जाएगा, बट सेंट्रल गवर्नमेंट उस स्कीम को कैसे मॉनिटर कर रही है वो बहुत फोकस रहता है। जैसे कि अभी है यहाँ पे कि वैक्सीन है, उसका जो प्रोडक्ट है, जो रिस्पॉन्स मटेरियल है, जो सप्लाई चेन है, किसको मिल गई राज्य सरकार को, किसको नहीं मिली, कितना वेस्ट हो चुका है, कितना यूजफुल में आ रहा है, तो वो मॉनिटर करना किसका है, वो भारत सरकार किस तरीके से कर रही है। जैसा कि यहाँ पे इवन लिखा, तो यूज किया गया state and the UT governments in India के अंदर टू मॉनिटर। मैं, मैं पहले ही बोल रहा हूं कि monitor the supply chain of the Covid response material. Clear है। यहां लिखा गया कि this has been used with the requisite customization during the Covid pandemic. जब कोविड पैंडेमिक के तहत था, क्यों? अरे फॉर एंश्योरिंग द कॉन्टिन्यूएशन। अब इसको यूज किया गया ताकि हम लोग पक्की तरह से बोल सकें, हंड्रेड परसेंटली बोल सकें और हम लोग श्योरिटी दे सके कि continuation of the essential immunization services की सर्विसेज के अंदर, इम्यूनाइजेशन सर्विसेज के अंदर कोई भी रुकावट नहीं आ रही है। या मैं डायरेक्टली बोल सकता हूं कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम पूरे भारत के अंदर कभी रुकेगा नहीं, ये कोविड आउटब्रेक के टाइम पे भी नहीं, ये यहाँ पे हमें हेल्प करेगा इवन, ये श्योरिटी दे रहा है हमें। नेक्स्ट लिखा कहते it is an indigenously developed technology system that digitizes vaccine stocks. अब बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसेप्ट पे फोकस कीजिए student, digitize the vaccine stock, कि भारत ने जो वैक्सीनेशन का स्टॉक है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि भारत के अंदर कोवाशील्ड, कोवैक्सीन वैक्सीनेशन यूज की जा रही है, इवन भारत सरकार ने, सॉरी ड्रग डीजीसीआई ने अब तो स्पुतनिक वी को भी जो अप्रूवल दे दिया गया है, वो हमने डिजिटाइज कर दिया with the help of even. Clear है। कहते हैं and monitor the temperature of the cold chain. अब कंसेप्ट क्या है, जहां पे ये स्टोरेज की जाती है आपकी वैक्सीनेशन, वहां का टेम्परेचर कितना चल रहा है, cold chain through a smartphone applications. It is aimed at, अब इसका इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है स्टूडेंट्स, कंसेप्ट फोकस करना है आपको। कहते हैं strengthening immunization supply chain system पूरे भारत के अंदर। क्लियर। नेक्स्ट आया, कहते हैं even aims to support the government of India. अब कंसेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट, Mains पर्सपेक्टिव से लगा लो, Prelims पर्सपेक्टिव से लगा लो, ये चीज इंपॉर्टेंट है। यहां पे लिखा कि भारत सरकार को इवन हेल्प कर रहा है किसके अंदर, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंदर, जिसको आपने यूआईपी नाम से भी सुना है। मतलब by providing real time information, daily basis पे इंफॉर्मेशन मिलती है किसके ऊपर, वैक्सीनेशन का कितना स्टॉक रह गया भारत के अंदर, फ्लो का मतलब कितनी वैक्सीन कितने भारत, कौन कौन से भारत के राज्य में कितनी पड़ी है, एंड वो जहां पे पड़ी है उसका स्टोरेज टेम्परेचर कितने, across the cold chain points in these states. Clear. अगर बात की जाए what do you mean by universal immunization programme, तो इसके ऊपर आप लोग थोड़ा सा डाटा एड ऑन कीजिए स्टूडेंट्स। ओके, तो यहां पे लिखते हैं हम लोग यूनिवर्सल immunization programme. Clear? तो मैं शुरू कर सकता हूं। अब यहां पे लिखा कि in 1985 the program was modified as Universal Immunization Program, जिसको हमने यूआईपी बोला है। फ्रॉम कंसेप्ट देखें, मॉडिफाई किया गया था, मतलब नाम चेंज किया और मॉडिफाई कर दिया, यूआईपी नाम रख दिया। अरे स्टूडेंट्स, किसको मॉडिफाई किया? मतलब 1985 से पहले कोई ऐसी स्कीम लॉन्च की गई थी जिसको मॉडिफाई करके यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम लॉन्च किया गया 1985 में। मैंने तभी लिखा from from expanded programme of immunization. ये चीज याद रखें कि एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन मतलब ईआईपी को मॉडिफाई करके यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बनाया गया स्टूडेंट्स 1985 में। ये चीज थोड़ी सी फोकस में रखना आप लोग, क्योंकि ये चीज इंपॉर्टेंट है और इसी तरीके का डाटा यूपीएससी पूछता है आप लोगों से। क्लियर? संघ लोक सेवा इसी चीज को तो मांगती है, यही चीज तो क्रक्स है, यही चीज तो बेसिक है हमारे लिए, क्योंकि बैकग्राउंड है, ये हिस्ट्री है। चलें, ओके, तो ये वाला हमारा क्लियर हो चुका है। यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि इट इज बीइंग इंप्लीमेंटेड। अब ये जो आपका इवेंट है इसको इंप्लीमेंट किया गया under the national health mission. National health mission क्या चीज है, थोड़ी देर वेट कीजिए, उसके ऊपर भी फोकस करेंगे हम लोग। By the ministry of health and the family welfare. अब कंसेप्ट है, हमने ई विन को लॉन्च तो कर दिया under the national health mission और मंत्रालय आया ministry of health and family welfare, और उसने पार्टनरशिप कर लिया यूएनडीपी से, मतलब यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। अब स्टूडेंट्स मैं यहाँ पे आपसे एड ऑन डाटा फिर से करता हूं नेशनल हेल्थ मिशन को, and what do you mean by UNDP. बस देखें आप लोग, और प्लीज रिक्वेस्ट है ये डाटा आप लोग थोड़ा सा एड ऑन करते जाइएगा। नेशनल हेल्थ मिशन है क्या चीज, लीजिए शुरू करते हैं। नंबर वन कंसेप्ट देखिएगा, यहां पे लिखा it was launched by government of India, Bharat सरकार के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था इन 2013 में, subsuming the national Rural Health Mission. Concept देखिए, नेशनल रूरल हेल्थ मिशन को भी and national urban health mission. अब आपको थोड़ा सा फोकस यहां पे करना है, यहां पे लिखा ना सबज्यूमिंग, अरे रूरल और अर्बन को दोनों को ले लिया नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर। क्लियर? कहते इट वॉज फर्दर, तो इसको और भी आगे एक्सटेंड किया गया, it was further extended in the March 2018 to continue till March 2020। तो ये कंसेप्ट है आपका नेशनल हेल्थ मिशन के तहत। तो स्टूडेंट्स कोई डाउट तो नहीं है आपको? अगर कोई डाउट है तो फिर से वही बात बोलता हूं कि प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए, क्योंकि जब तक आपको डाउट नहीं मुझे पता लगेगा तब तक मैं आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगा। बट मैं ये भी गारंटी देने को तैयार हूं आप लोगों से कि हम लोग जिस तरीके से पढ़ रहे हैं बहुत लेमैन से ए से लेकर जेड तक कवर अप कर रहे हैं, तो आई होप आपको डाउट्स भी कम रहने चाहिए। क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा है कि what do you mean by United Nations Development Programme, UNDP जिसको बोल दिया गया। तो एक मिनट, तो हमने इसको तो फोकस कर लिया नेशनल हेल्थ मिशन को। अब हम लोग एक डाटा इसके ऊपर भी ऐड ऑन कर लेते हैं कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम है क्या चीज। तो देखें आप लोग यूएनडीपी, क्लियर, फुल फॉर्म लिख लीजिएगा यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो है क्या, यहां पे लिखा, कहते is the United Nations Global Development Network. Concept देखिए कि ये एक United Nation Global Development Network है एंड वॉज एस्टैब्लिश्ड, कब एस्टैब्लिश किया गया था? 1965 में, 1965 में by the General Assembly of United Nations. तो स्टूडेंट्स क्लियर है ये वाला कि 1965 में इसको स्टैब्लिश किया गया था, किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। हमने ये चीज भी देखी है कि what do you mean by UNGA, United Nation General Assembly, ये क्या है, ये ब्रांचेस किसकी हैं? क्लियर। इवन यहां पे एक और लिखा हुआ डाटा आपके लिए कि यूएनडीपी है ना, जो एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड है, कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड है, is made up of.
representatives from, अब यहां पे देखिएगा 36 कंट्रीज, अरे 36 कंट्रीज हैं एग्जीक्यूटिव बोर्ड, और कौन रिप्रेजेंटेटिव्स हैं? 36 कंट्रीज पूरे विश्व में, around the world, who serve, who serve on a, just a second, who serve on a rotating basis. अरे कंसेप्ट देखें कि ऐसा नहीं है कि इसकी प्रेसिडेंसी एग्जीक्यूटिव बोर्ड में एक कंट्री ही करेगा, रोटेटिंग ऑल्टरनेटिव बेसिस पे 36 से 36 कंट्रीज एक एक बार इसके एग्जीक्यूटिव बोर्ड में रहेंगे। क्लियर है यहां तक? कोई डाउट तो नहीं है आपको? बढ़े आगे। ओके, तो हमने नेशनल हेल्थ मिशन को भी देखा और हमने यूएनडीपी को भी देख लिया। आगे बढ़ते हैं, यहां पे लिखा कहते हैं ऑनलाइन रियल टाइम इंफॉर्मेशन। अब कंसेप्ट है जो आपका ऑनलाइन रियल टाइम इंफॉर्मेशन है वैक्सीन स्टॉक्स को लेकर एंड स्टोरेज टेम्परेचर की फैसिलिटी को लेकर, वो है एक evidence based decision making, important. ये चीज आपकी इंपॉर्टेंट रहती है। हम इसकी पॉजिटिविटी को देख रहे हैं ना, इवन को, जिसको बोलेगा electronic vaccination intelligence network. Okay, कहते हैं systemizing record keeping, upgrading logistics and encouraging the good practices to ensure efficient vaccine logistic management. अब कंसेप्ट आ गया ना, मैंने आपसे पहले ही डिस्कस किया था स्टूडेंट्स कि एक तो भारत सरकार का मेन फोकस रहता है कि कोई भी अगर स्कीम लॉन्च कर दी उसकी निगरानी रखनी, जिसको हम लोग बोलते हैं मॉनिटर। फिर हम लोग एक और पिलर रहता है कि अगर वो स्कीम लॉन्च तो कर दी गई है बट उसको मैनेजमेंट कैसे करना है, वो भी चीज देखी जाती है। तभी तो लिखा जाता है कि भारत सरकार के द्वारा जो गाइडलाइंस जारी की गई हैं भारत के हर एक राज्य के लिए, तो ये एक कंसेप्ट आता है आपका मॉनिटर और मैनेजमेंट के लिए कंसेप्ट है। अरे गाइडलाइंस इसी के लिए तो आती है ना कि मॉनिटर कैसे करना है और मैनेज कैसे करना है। क्लियर? आगे बढ़ा जाए तो यहां पे लिखा to empower the state cold chain network by building the capacities of handlers and the managers at each stage of the vaccine supply. Clear? ये इंपॉर्टेंट डाटा, ये डाटा इंपॉर्टेंट, ये सारे का सारा prelims perspective, prelim perspective, prelim perspective से, और ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से प्लस Mains पर्सपेक्टिव से आपका पहला ही पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेगा, बाकी आपके Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो यहां तक कोई डाउट तो नहीं है आपको। आगे बढ़ते हैं, ये लिखते हैं, कहते हैं दिस स्टोरेज प्लेटफॉर्म, जहां पे ये वैक्सीन आपकी पड़ी है, जहां पे कोल्ड चेन पड़ी है आपकी, हैज अ पोटेंशियल, इसमें एक हिम्मत रहती है to be leveraged for any new vaccine including COVID-19 vaccines as an as and when available, जब भी अवेलेबल होती है। इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीनेशन इंटेलिजेंस नेटवर्क है जो can be powerful ये एक पावरफुल कॉन्ट्रीब्यू पावरफुल है हथियार जो कंट्रीब्यूशन करेगा किसके अंदर, स्ट्रेंथनिंग, हिम्मत बढ़ा रहा है किसको, हेल्थ सिस्टम को भारत के, एंड एंश्योर द इक्विटी, अरे उसको भी गारंटी दे रहा है कि through easy and the timely availability of the vaccination to all the childrens, guarantee भी दे रहा है और इक्विटी मतलब इक्वली ये भी प्रोवाइड करवा रहा है कि पूरे भारत के अंदर जो कोविड नाइनटीन की वैक्सीन हैं चिल्ड्रंस के, के लिए, प्रेग्नेंट मदर्स के लिए एंड अदर वल्नरेबल ग्रुप्स के लिए वो अवेलेबिलिटी रहेगी। ये हेल्प कर रहा है even clear to all the childrens, pregnant mothers and other vulnerable groups. तो मैं आपसे फिर से वही बात करता हूं, हम लोग प्रिपरेशंस कर रहे हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए। अरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कितना बढ़िया स्टेप उठा लिया कि भारत को पॉजिटिविटी के लेकर जाने के लिए। तो ये कंसेप्ट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं तो बोलता हूं ये न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। हमने क्रैम नहीं करना है, रट्टा नहीं लगाना है, हमने सिर्फ कंसेप्ट को समझना है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। कहते हैं इवन कैन बी अपस्केल्ड। अब जो आपका इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीनेशन इंटेलिजेंस नेटवर्क है इसको अपस्केल किया जाता है ताकि हम लोग वैल्यू बना सकें, टू बिल्ड वैल्यू। अब वैल्यू क्या चीज है? V stands for your vaccine and logistic utilization evaluators, मतलब which is a held device for capturing the data of vaccine administrator to monitor reach till the last mile beneficiary. Concept क्या है कि आपका ई विन को हम लोग इतना अपग्रेड कर दें कि वैल्यू बना दें कि जो लास्ट एंड तक भारत के दूसरे छोर तक कोई भी बिना वैक्सीन से ना रह पाए। ये हमें हेल्प की जा रही है थ्रू द ई विन। बहुत Prelims और Mains के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पे आप लोग इसके ऊपर फोकस करें ताकि मॉनिटर करना है किसको, reach till the last mile beneficiary. मैं ये तो पूरे का पूरा ही जो आपका पैर है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे ये क्रक्स है, ये न्यूज का क्रक्स है। अगर आपने यही पैरा पढ़ लिया, बाकी न्यूज को स्किप भी कर दे तो भी चलता है, क्योंकि आपको ये क्रक्स मिल गया यहाँ पे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब हमने इवन देख लिया था यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को, बट फिर भी देख लेते हैं। यहां पे लिखा इसको लॉन्च किया गया था 1985 में। किसके बता सकते हैं? मॉडिफाई कौन था? एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन से यूआईपी बनाया गया था 1985 में। टू प्रिवेंट क्यों बनाया? Mortality, morbidity in the childrens and the pregnant women against 12 vaccinations. अरे 12 वैक्सीनेशन डिजीज से बचाना है, ठीक है ना, जो प्रिवेंटेबल डिजीज है। अब बात की गई अंडर द यूआईपी free of cost vaccine is provided. जो यूआईपी स्कीम के तहत मुफ्त में वैक्सीनेशन प्रोवाइड की जाती है अगेंस्ट 12 वैक्सीन्स प्रिवेंटेबल डिजीज, वो कौन कौन सी है? ट्यूबरक्लोसिस, इवन भारत ने बोल दिया कि भारत 2025 तक पूरे भारत मुक्त हो जाएगा टीबी से, ट्यूबरक्लोसिस एक, diphtheria, pertussis, tetanus, polio, even India already free है पोलियो से, hepatitis B, pneumonia, meningitis, sorry meningitis due to the haemophilus influenza type B, measles, rubella, rubella के इवन ऑलरेडी ये वैक्सीन चल रही हैं पिछले 3 से 4 साल से, Japanese encephalitis and rotavirus diarrhoea. Clear है? कहते हैं the programme is one of the largest. अब कंसेप्ट यहां पे मैं फिर से फोकस करता हूं, जो आपने अभी देखा ना, इसको पढ़ रहे हो कि यूआईपी यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, ये पूरे भा-, पूरे वर्ल्ड की बात की जाए, in the world largest health programme है। इसको अंडरलाइन करके रखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूरे ग्लोब को हमने कंपैरिजन में ले लिया despite being operational for the many years. हालांकि ये काफी समय से ऑपरेशनल में है, UIP has been able to fully immunize, immunize only 65% of the children under the 1 year of the age. एक साल के बच्चों को अभी तक का 65% इम्यूनाइज किया जा चुका है, ये दावा किया गया है डाटा में। क्लियर है? Under the universal immunisation programme. तो स्टूडेंट्स यहां तक किसी कोई डाउट तो नहीं है? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? ओके, तो मैं आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं हम लोग। आज की हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है कि phase 2 and 3 clinical trial of Covishield. तो इसको मैं बड़े ध्यान से करवाऊंगा और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी बायोटेक्निकल के लिए। क्लियर है? चलें, यहां पे लिखा सबसे पहले ही कहते the drugs controller general of India. याद रखें हमने अपने कल वाले न्यूज में और परसों वाले न्यूज में भी इसको डेफिनेशन में पढ़ा था, तो आज मैंने वो पॉइंट स्किप किया है कि डीसीजीआई क्या चीज रहती है। तो कंसेप्ट है कि पूरे भारत में अगर कोई भी नई वैक्सीन कोई भी डिजीज को रोकने के लिए आती है तो उसके क्लिनिकल ट्रायल्स देते हैं, तो लास्ट में जो अप्रूवल मिलती है वो भारत के अंदर अप्रूवल दी जाती है drugs controller general of India के द्वारा। क्लियर? और अगर या बात करें कि the drugs controller general of India has given approval to the Serum Institute of India, concept है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो पूना के अंदर बेस्ड एक अपना वो है इंडस्ट्री है Poona, to conduct phase 2 and the 3 clinical trials of the Covishield in India, की भारत के अंदर कोविशील्ड की क्लिनिकल ट्रायल्स शुरू कर दिए जाएं, ये निर्देश दिए गए, ये अप्रूवल दी गई सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को जो पूना के अंदर रहती है। क्लियर?
यहां पे लिखा कि Serum Institute of India is the world's largest maker of the vaccination. बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरे वर्ल्ड के लेवल पे अगर बात की जाए तो आपका एस डबल आई मतलब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो पुणे के अंदर है, वो पूरे विश्व में सबसे ज्यादा उत्पाद करते हैं वैक्सीनेशंस को। And it has tie up, आप आपका सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने किसके साथ टाई अप किया हुआ है स्टूडेंट्स, वो है आपका विद एस्ट्राजेनेका। किससे? एस्ट्राजेनेका से। अरे एस्ट्राजेनेका क्या चीज है? ये है एक Swedish British pharma sorry pharma giants. Clear? Swedish British pharma giants हैं। क्यों? अरे क्यों इसकी न्यूज क्यों आ गई? ताकि ये दोनों मिलकर कोविड नाइनटीन की वैक्सीन को प्रोड्यूस कर सके, मैन्युफैक्चर कर सकें। क्लियर है? For low and middle income countries. Concept देखें यहां पे, मैं ये सारे का सारा स्लाइड आपके लिए इंपॉर्टेंट लिख के जा रहा हूं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ये एक बेसिक बताया गया हम लोगों के लिए कि किस तरीके से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को अप्रूवल मिला और किस तरीके से सीरम इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने टाई अप कर रखा है एस्ट्राजेनेका से, जो स्वदेश ब्रिटिश फार्मा जायंट्स हैं और वो कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन मैन्युफैक्चर कर रहे हैं for the low and the middle income countries के लिए। अगर थोड़ा सा यहां पे आप लोग फोकस करें, मैंने यहां पे भारत की दो कंपनीज को यहां पे कंसिडर किया है और एक मैच किया है। देखिए यहां पे लिखा कि जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है वो वैक्सीन बनाते कोविशील्ड, कंसेप्ट याद रखिएगा। और यहां पे हुआ क्या, कहते फेज थ्री में जो ट्रायल होता है, क्योंकि phase one, phase two and phase three clinical trials होते हैं, फिर जाकर drugs controller general of India approval देता है उसके साथ डाटा को देखते हुए। यहां पे लिखा कि फेज थ्री ट्रायल में सिक्सटीन हंड्रेड वॉलंटियर्स ने भारत के अंदर पार्टिसिपेट किया। सेवेंटी परसेंट एफिशिएंसी आई किसकी, कोविशील्ड वैक्सीनेशन की फेज थ्री में। कहते more than twenty three thousand overseas participants. Even यहां पे लिखा कि यूके एंड मिनिस्ट्री आई आपकी first to approve the vaccine. Clear, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यूके की सबसे पहली मिनिस्ट्री ने इसको अप्रूवल दिया था, किसको, कोविशील्ड को। इवन अगर और बात करूं, भारत की ही है ये, भारत बायोटेक कोवैक्सिन, ये भी एट प्रेजेंट अगर बात की जाए दो हज़ार इक्कीस की, तो भारत के अंदर मैक्सिमम आपको कोविशील्ड और कोवैक्सिन यूज करने को दिख रही है, ठीक है ना। तो यहां पे लिखा कि कोवैक्सिन में फेज थ्री ट्रायल में twenty five thousand eight hundred volunteers है, जिसके अंदर बाईस हजार पांच सौ पार्टिसिपेंट्स है। इसका एफिशिएंसी डाटा अभी पब्लिश होना है। Vaccine could be a backup option. Backup option किसका, कोविशील्ड का, याद रखें। क्लियर।
आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे लिखा कि कोविशील्ड है क्या, ध्यान से देखना उसको। तो यहां पे लिखा गया कि it is name given to the, जो आपका कोविशील्ड है ये नेम गिवन किया गया, given to an Oxford AstraZeneca COVID nineteen vaccine candidate which is a technically referred to as a, अब इसको टेक्निकली अगर रेफर किया जाए तो क्या नाम हो सकता है इसका, ये है, हो नहीं सकता, इसका है वो है A Z D one triple two या फिर C H A D O X one novel COVID nineteen. Clear? तो ये इसके टेक्निकली नेम्स हैं। क्लियर? तो यहां पे लिखा it is already being tested in the United Kingdoms, तो इसको ऑलरेडी यूनाइटेड किंगडम्स के अंदर टेस्ट कर दिया, कर लिया गया है, साउथ अफ्रीका के अंदर एंड ब्राजील के अंदर, where participants are being administrated to two doses nearly a month apart। मतलब एक महीने के गैप के अंदर, गैप किसका, फर्स्ट डोज और सेकंड डोज के बीच में थर्टी डेज का गैप रखा गया। तो ये टेस्ट किया गया कहां पे, यूके में, साउथ अफ्रीका में और ब्राजील में। यूनाइटेड किंगडम्स में हो गया, अफ्रीका का कंट्री साउथ अफ्रीका में हो गया और एक साउथ अमेरिका कंट्री ब्राजील में हो गया। क्लियर है यहां तक? आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे, यहां पे लिखा गया, कहते it had triggered an immune response. अब ये इंपॉर्टेंट है, जो आपका कोविशील्ड है वो करता क्या है, आप ट्रिगर कर देगा। ट्रिगर मतलब एक ऐसा प्रोसेस है जो, जो तेज कर देगा किसको, ह्यूमन के इम्यून रिस्पॉन्स को, इन ह्यूमंस, किसके अगेंस्ट, नोवल कोरोना वायरस के against, in nearly in sorry in early trials and is considered to be, अब इसको कंसीडर किया गया one of the global front runners for the COVID nineteen vaccines. यहां तक क्लियर है? आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पे, ये मैंने यहाँ पे भी यूज किया, कोविशील्ड की अगर बात की जाए तो ये कोवैक्सीन का डाटा था। तो अगर मैं कोविशील्ड के लिए पढ़ूं तो यहाँ पे लिखा a vaccine developed by the Serum Institute of India जो पूना बेस्ड है, on the AstraZeneca Oxford vaccine has been given conditional approval. Conditional approval मिला था स्टार्टिंग में। इवन इसकी एफिशिएंसी थी फेज थ्री ट्रायल में, वो हमने पढ़ा है कि एफिशिएंसी इसकी रिपोर्ट की गई 70.4% की, जो आधार रहती है तीसरे फेज के क्लिनिकल ट्रायल के ऊपर जो किए गए यूनाइटेड किंगडम्स में, ब्राजील में, और इवन यहां पे एक चीज और आप ऐड कर सकते हैं साउथ अफ्रीका में भी, क्योंकि हमने पढ़ा है। क्लियर? यहां पे लिखा the efficiency data of phase three trial conducted on 1600 volunteers in the 17 Indian states, तो सॉरी सिटीज, भारत के अंदर भी जब इसका फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल हुआ जिसके अंदर 1600 वॉलंटियर्स आए, तो वो भारत के 17 शहर थे जिसमें से have not been made public yet. Clear?
अगर कोवैक्सीन की बात की जाए तो वो भारत बायोटेक है and Indian Council for the Medical Research has been approved for the restricted emergency for the clinical trial. ये भारत बायोटेक था। कहते हैं during the first 2 months of the roll out the firm also inform drug regulator every fortnight about the adverse effect of the vaccine. तो directly director sorry drugs control general of India को डेली बेसिस पे डिटेल मिल रहा था। फेज 1 एंड 2 ट्रायल में 800 वॉलंटियर्स है, किसके? कोवैक्सीन के। कहते हैं efficiency data of ongoing phase 3 trial with two बाईस हजार पांच सौ volunteers have not yet made public yet. इसको अभी भी डिक्लेयर नहीं किया। तो ये हमने इवन पढ़ लिया था। एक, एक ये लगा सकते हो कि comparison between the Covishield and Covaxin, even हमने ये पढ़ा है कि जो आपकी कोवैक्सीन है वो एक किसके लिए रखा गया, वो एक बैकअप है। क्लियर। नेक्स्ट आता है, यहां पे लिखा the subject expert committee, the subject expert committee है कोविड 19 के रिलेटेड थेरेपीज को लेकर of the Central Drug Standard Control Organisation, मतलब Central Drug Standard Control Organisation की उन्होंने फील किया that Serum Institute of India needed to take a pan India approach. तो पूरे भारत के अंदर उनको अप्रोच करनी है while considering the trial sites. Clear है? तो students what do you mean by CDSCO? तो उसके लिए देखें यहां पे सीडीएससीओ, जिसको हमने क्या बोला है यहां पे, Central Drug Standard Control Organisation. तो इसके लिए फोकस करें थोड़ा सा आप लोग। तो यहां पे क्या लिखा, नंबर 1, यहां पे लिखा गया कि under the directorate cent, just a second, under the directorate general of health services, ये आता है आपका किसके, सीडीएससीओ किसके अंडर है, directorate general of health services के अंडर आ रहा है आपका। और मिनिस्ट्री, कौन सा मंत्रालय, ministry of health and family welfare के अंदर आता है, मतलब government of India is the national regulatory authority of India. तो ये किसके अंदर आता है, ये हमने हर एक चीज को देखा जो आपका लिखा हुआ है यहां पे Central Drug Standard Control Organisation. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं यहां पे, जस्ट अ सेकेंड।
यहां पे लिखा, कहते इट रिकमेंडेड द ऑथोराइजेशन किसका, to the market Covishield should be granted after the considering clinical data generated from both the India and the international trials. अब कंसेप्ट है यहां पे कि हमने ऑथराइजेशन देना है किस चीज को देखते हुए कि भारत के अंदर जो क्लिनिकल ट्रायल्स हुए और जो बाकी देशों के अंदर क्लिनिकल ट्रायल्स हुए किसके स्टूडेंट्स वो हुए थे कोवाशील्ड के। तो कहां कहां पे हुए थे, हमने यूके के अंदर देख लिया था, हमने ब्राजील के अंदर इसके फेज थ्री ट्रायल देखे, इवन हमने साउथ अफ्रीका के भी ट्रायल देख लिए थे जहां पे आपके कोविशील्ड के फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल देखे। तो भारत के ट्रायल्स जो हमने पढ़ा सोलह सौ सत्तारह शहर के अंदर वॉलंटियर्स थे, यूके, ब्राजील, साउथ अफ्रीका, तो ये सारे का सारा डाटा देखा जाएगा, कंसीडर किया जाएगा कि यहां पे लिखा है कि Indian international trials. Clear. Next आया हमारे पास कि Serum Institute of India can now start its larger phase two and three trials ahead of the other vaccine candidates like the Bharat Biotech Covaxin. अब what do you mean by Covaxin? कहते कोवैक्सीन है जो डेवलप की गई है कंपनी किसके द्वारा, भारत बायोटेक, ये हमने देख लिया था, और किसके कोलैबोरेशन में, याद रखिएगा जो आपकी कोवैक्सीन है ये डेवलप किसके द्वारा की गई है, developed by the company Bharat Biotech. Even ये लिखा भी हुआ है स्टूडेंट्स, यहां पे मेंशन भी है, बट यहां पे ये चीज मिसिंग है कि in the collaboration, in the collaboration with Indian Council of Medical Research. तो ये चीज थोड़ा सा फोकस रखें कि आईसीएमआर ने कोलैबोरेशन किससे किया, भारत बायोटेक से, कोवैक्सीन को मैन्युफैक्चर करने के लिए, डेवलपमेंट करने के लिए। क्लियर। तो यहां पे लिखा कि Bharat Biotech Covaxin and Zydus Cadila as ZyCoV D, ये भी वैक्सीन है which are still in the phase one and two trial. अब जाइकोव डी क्या चीज है, इसके ऊपर आप थोड़ा सा फोकस करें, इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करें। What do you mean by ZyCoV D, तो ये क्या चीज है स्टूडेंट्स, देखें आप लोग यहां पे। तो यहां पे लिखा गया, कहते डिजाइंड एंड डेवलप्ड बाय, अरे किसके द्वारा, बाय जाइडस। जाइडस क्या चीज है, अ फार्मास्यूटिकल कंपनी है आपकी, जो ये वैक्सीनेशन सॉरी वैक्सीन प्रोड्यूस किया गया है, ये बनाया गया जाइडस कंपनी के द्वारा, जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है, और किसके सपोर्ट से, with the support from the Department of biotechnology. तो स्टूडेंट्स इस चीज को आप लोग थोड़ा सा फोकस करके रखा करो, जिसको बोला गया था डीबीटी, डेवलपमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने सपोर्ट किया जायडस कंपनी को, जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है, और एक वैक्सीन बनाई गई फॉर द कोविड नाइनटीन जो अभी क्लिनिकल ट्रायल में है, दैट इज जाइकोव डी। तो क्लियर यहां तक, बढ़े आगे। तो आगे देखते हैं, हमने यहां तक तो क्लियर कर लिया। जो इसका फेज थ्री ट्रायल चल रहा है, मैं थोड़ा सा क्लियर कर रहा हूं आप लोगों के लिए, काफी हौच पौच हो गया। तो ये, ये पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे Prelims पर्सपेक्टिव से, मैं बार बार बोल रहा हूं, ये चीज Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। किसी को कोई भी डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। इवन यहाँ पे एक चीज मैं और बोलना चाहूंगा, हम ये सेशन कॉन्टिन्यूटी में रखते हैं, और अगर बात करें PDF की स्टूडेंट्स, क्योंकि अभी भी कई स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है PDF को लेकर, तो हर एक सेशन के डिस्क्रिप्शन में जाएं आप लोग, वहां पे PDF का लिंक गिवन है, आप वहां से जाकर डेली बेसिस के सेशंस के ही रिलेटिव PDF आपको वहां से डाउनलोड करने को मिल जाएगी। क्लियर? बस आप लोग यहां पे बने रहें, क्योंकि ये चीज अगर डेली बेसिस पे आप कंटिन्यूटी में देख रहे हैं ना, तो आपको Current affairs को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। क्लियर? यहां पे लिखा जो ट्रायल होता है कोविशील्ड का, अराउंड 1600 पार्टिसिपेंट्स हुए एट 18 ऑड साइट्स पूरे भारत के अंदर, including those identified by the National Biopharma Mission and the Grand Challenge India's programme. Important, again important. तो आपको पता होना चाहिए कि जब कोविशील्ड का 1600 वॉलंटियर्स का जो ट्रायल हुआ था, वो 1600 में से कुछ आइडेंटिफाई वॉलंटियर्स किसके द्वारा थे? नेशनल बायोफार्मा मिशन के द्वारा and Grand Challenges India programme के द्वारा। क्लियर है यहां तक? आगे और बढ़ते हैं हम, हम लोग। यहां पे लिखा कि India continue to improve the, अब भारत और भी कंटिन्यू कर रहा है, मतलब तरक्की पर कर रहा है, किसको इंप्रूव कर रहा है? केस फैटिलिटी रेट को, जिसको बोलेगा CFR, केस फैटिलिटी रेट मतलब number of death per positive cases, and maintain its global position. अब भारत ने पूरे विश्व में अपनी एक सिचुएशन को मेंटेन कर लिया, having one of the lowest COVID nineteen fatality rate. ये इंपॉर्टेंट है, ये भारत का सबसे मेन अचीवमेंट था, इंप्रूवमेंट थी कि पूरे वर्ल्ड लेवल पे भारत एक लो पॉइंट्स पे आ जाए, लो वो पॉइंट्स जिसके अंदर मेंशन्ड है, जो बेस आधार रखा गया था कि कोविड नाइनटीन फैटिलिटी रेट इस देश के अंदर कितने हैं, हम लोग उसको डिक्लाइन करवा रहे थे। केस फैटिलिटी रेट यानी कि number of death per positive cases, the current C F R is two point one one percent. ये आपका डाटा 2020 पर्सपेक्टिव से है, अगस्त का। तो यहां तक किसी कोई डाउट तो नहीं है। आगे चलते हैं, यहां पे हम लोग और देखते हैं आगे, जस्ट अ सेकेंड।
ये चीज क्लियर होगी ना आपको। नेक्स्ट आया यहाँ पे, ये सिर्फ मैं यहाँ पे कोविशील्ड के लिए पढ़ाऊंगा। यहाँ पे कहते हैं कोविशील्ड मैन्युफैक्चर की गई थी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा, was to arrive on Friday, now expected to reach the next week. तो ये एक हमने, अ, रशिया की स्पुतनिक वी वैक्सीनेशन भी है जो शेड्यूल है कोलकाता के अंदर आएगी for the phase three clinical trial. ये भी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्लियर है। बढ़ते हैं आगे। तो यहां पे लिखा ग्रैंड चैलेंजेस, भारत के अब चैलेंजेस क्या हैं, ये इंपॉर्टेंट है। कहते it is a partnership framework for the DBT, हमने पढ़ा भारत के अंदर biotechnology industry research assistance council BIRAC का भी, and Bill and the Melinda Gates foundations का भी, जिसको बिल गेट्स बोलता आपको। कहते हैं BIRAC is a public sector enterprise set up by the DBT. Important, ये चीज इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स Prelims पर्सपेक्टिव से, याद रखिए। नेक्स्ट आया to launch joint initiative aimed at catalyzing innovative health and the development research with India. Again important, क्या है? ज्वाइंट इनिशिएटिव है, एम किसको किया गया? Catalyzing innovative health and development research को भारत के अंदर। इवन नेशनल बायोफार्मा मिशन क्या चीज है, यहां पे लिखा ये एक इंडस्ट्री है, एकेडमिया कोलैबोरेटिव मिशन, फिर से कोलैबोरेशन के अंदर मिशन चला for accelerating biopharmaceutical development in the country. अरे किसको स्टूडेंट्स बायोफार्मास्यूटिकल डेवलपमेंट लेकर आना है पूरे भारत के अंदर। लॉन्च किया गया था 2017 के अंदर और निवेश किया गया पैसा 1500 करोड़ रुपया and is 15% co founded by the World Bank loan. तो 50% की 750 करोड़ रुपया वर्ल्ड बैंक के द्वारा निवेश किया गया एज अ लोन, इंप्लीमेंट किया गया था बायरेक के द्वारा। बायरेक क्या चीज है अभी हमने पढ़ लिया है, biotechnology industry research assistance council. Clear, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? तो यहां तक का कोई भी डाटा में अगर कोई प्रॉब्लम रहती है, कुछ ना समझ में आया हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखें। और मैं आज का सेशन यहीं तक एंड करता हूं और हम लोग इसी तरीके से अगस्त को कंटिन्यूटी में रखेंगे और नेक्स्ट मंथ को भी इसी तरीके से करते जाएंगे। और मैं आशा करूंगा कि ये वाला सेशन भी काफी आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज इसको रेट कीजिए और रिव्यू कीजिए। Thank you friends.